हेलो फ्रेंड्स, लव एनादर ड्रग्स ये 2010 की रोमेंटिक मुवी आज मैं आपको एक्स्प्लिन करने वाला हूँ इस मुवी में हमारा मेन क्यारेक्टर जेमी जो लव उपर बिलिव नहीं करता जब एक लड़की से वो मिलता है इसका नाम होता है मैगी उसके प्यार में पढ़ जाता है मुवी की स्टोरी लाइन आपने बहुत बार सुने होगी पर इसका एक्जुकेशन बहुत ही अलग है तो चलिए इस ब्यूटिफल मुवी को एक्सल में करना स्टार्ट करते है मुवी स्टार्ट होती है और हमारा मेन क्यारेक्टर जेमी हम देखते है जेमी एक म्यूजिक स्टोर में काम करता है अगर हम जेमी के क्यारेक्टर के बारे में बात करें तो जेमी एक playboy tribe character होता है किसी भी लड़की से बहुत ही अच्छी तरीकी से बात कर सकता है और उसके साथ सिर्फ इसे सोना ही होता है इसके बात करनी की डेगनी यह इस selling में भी use करता है और बहुत सारी चीज़े sell कर देता है यह जिस store में काम करता है तो उस store owner के एक girlfriend होती है जिसे बात करने लग जाता है जेमी और यह एक दूसरे से बात करने लग जाते है और इन दोनों में instant attraction हो जाता है यह directly store के पीछे जाकर एक दूसरे के साथ intimate हो जाते है यह लड़की डर रही होती है क्योंकि उसका boyfriend यही है तब ही इसका mobile on हो जाता है और इसके boyfriend कोई call लग जाता है store owner यहने की boyfriend यह सब सुनता है बहुत ही गुसा हो जाता है जेमी को मारता है और फिर उसे भगा देता है जेमी को अब कुछ भी job नहीं है आज रात उसके family dinner होने वाला है जेमी की family हम देखते है तो उसके एक sister उसका एक brother और उसके parents होते है इसका छोटा boy एक millionaire है उसका luck अच्छा था तो इसका idea चल गया और ही millionaire बन गया इसकी sister भी doctor है पर जेमी ने ही कुछ अच्छा अपने life के साथ नहीं किया है इनके family एक typical dysfunctional family होती है जिनके एक दूसरे से बनती नहीं डिनर टेबल पर जब यह होते है तो जेमी को उसके job के बारे में उसका पुछते है जेमी के brother को पता होता है कि जेमी का job चला गया और उसका reason भी उसके पता होता है तो इसकी वज़े से वो हसने लग जाता है सब जेमी के लिए वरी करते है कि आप वो क्या करेगा जेमी का brother खेता है कि वो drug representative बन सकता है यानि कि doctor को जाकर medicines के sample देने वाले जो लोग होते है इन्हे medical representatives कहते है यही वो जेमी को बनने के लिए कहे रहा होता है क्योंकि इस profession में बहुत सारे पैसे होते है जेमी के brother का नाम होता है Josh तो Josh अपने connections यूद्स करकर जेमी को job दिलवा देता है एक Pfizer नाम की company में जेमी को internship लग जाती है यहाँ आपर selling कैसी करनी है यह सब उसे सिखाया जाता है जेमी intelligent होता है तो जल्दी जल्दी सब सीख जाता है वह उसे सिखाने वाली उसकी boss होती है इसके साथ भी वो intimate हो जाता है जेमी जब उसके boss के साथ बेट भर होता है तो कुछ सोच रहा होता है उसकी boss पुछती है तुम सोच क्या रहे हो जेमी कहता है यहां पैसो के बार में सोच रहा हूँ यानि कि Jamie कोई भी relationship नहीं रखना चाहता यह बहुत ही practical character हम यहां देखते है अब Jamie की internship खतम हो जाती है और उसके boss यानि कि Bruce के लिए काम करने वाला होता है यह दोनों अलग-अलग जगा जाकर doctor को sample देने वाले होता है उसका boss उसे guardian समझाता है कि तुम्हारा जो quota है यही सिर्फ important है तुम्हें जल से जल तुम्हारा quota complete करना है यानि कि तुम्हें promotion मिल सके उसके boss उसे बहुत सारे instruction देता है Jamie को doctor के पीछे hospital में जाना allowed नहीं है तो जब doctor parking lot में ही होते है तो यह उनके पीछे पीछे इसे भागना पड़ता है एक सिन में हम देखते है कि Jamie और Bruce अपने office में होते है यहाँ पर बहुती beautiful लड़की उसे दिखती है Jamie उस लड़की को एक अलगी नाम से पुकारता है इसका नाम उसे पता नहीं होता तो उसका boss पुछता है कि तुमने ऐसा क्यों किया Jamie कहता है कि अगर मैं उसे अलग नाम से पुकारूँगा तो मुझे में interested हो जाएगी वो जब मुझे बात करेगी तो मैं कहूँगा कि मेरी ex-girlfriend का नाम वो था मैं hurt हूँ इसलिए मुझे वो attracted हो सकती है लड़कियों को पाने के लिए Jamie की अलग अलग ट्रिक्स होती है इसका boss भी ये सुनकर impressed होता है इसके बाद Jamie और Bruce एक डॉक्टर के पास आते है ये डॉक्टर उन्हें मिलना बहुत important है अगर इनकी company की गोली ये डॉक्टर लिखने लग गया तो सब डॉक्टर ये ही लिखेंगे इन्हें बहुत सारा फाइदा इससे हो सकता है और के quota भी चल्दी से खतम हो सकते है तो इसी वज़े से इनके लिए बहुत important होता है जब ये डॉक्टर का wait करते है तो डॉक्टर इन्हें ignore करते है जेमी अपने बहुत से पुछता है कि इतना important क्यों है जेमी बहुत कहता है कि अगर हमने सही से quota complete कर दिया तो हम Chicago जाएंगे actual पेसे Chicago में हमें मिलने वाले है जेमी भी competitive होता है तो इस काम के लिए वो लग जाता है जेमी फिर receptionist के पास जाता है वो appointment की date पुछता है कि चार वीक बात होती है जेमी कहता है कि तुम मुझे resist नहीं कर पाऊगी जब तक तुम हा नहीं कहते थी तब तक मैं यही रुखूंगा यह पुछती कि तुम बोल कह रहे हो जेमी कहता है कि मुझे sample छोड़ कर जाने है पर उस जगह छोड़ने है जहाँ पर डॉक्टर देख सके जेमी औरतों के साथ अच्छे से बात कर सकता है और persistent होता है तो receptionist भी मान जाती है इस hospital में और एक लड़की काम करती है जिसका नाव होता है Cindy Cindy भी जेमी से impressed हो जाती है जेमी जब अपने medicine रखने के लिए जाता है तो उसके competition के sample सब कुछ अपने bag में रख देता है बाहर जाकर ये dustbin में fake आता है जेमी अपने office में उस लड़की से मिलता है जिससे ओ अलग नाम से पुकारता था ये लड़की उसे कहती है ये trick मुझे पर नहीं चलने वाली ये बहुत ही intelligent होती है ये कहती है कि मैं किसी भी salesman को date नहीं करने वाली मैं इस profession में हूँ क्योंकि मुझे doctor को date करना है जेमी भी इससे impressed होता है जेमी और उसका boss जहाँ पर doctor जिस बार पर आते है उसे बार में पहुच जाते है यहाँ पर और एक character हमें दिखता है जिसका नाम होता है ड्रे जेमी का boss जेमी को कहता है ये जो ड्रे है ये हमारी competition है ये हमारी country में top 10 salesman में से एक है ड्रे ने हर doctor को convince कर लिया आता है कि उसकी ही company का drug उने देना है जेमी के boss का quota सिर्फ ड्रे की वज़े से ही नहीं हो रहा जेमी फिर रेंक्स दिन डाक्टर के पास जाता है वो इसे 1000 डॉलर्स दे देता है डॉक्टर पुछते है क्या तु मुझे bribe करना चाहते हो जेमी कहता है कि मेरी company सिर्फ experiment कर रही है इसी वज़े से हम सब डॉक्टर को 1000 डॉलर्स दे रहे है डॉक्टर लीगली कुछ डबल में ना है इसलिए कुछ भी स्टोरी बना देता है डॉक्टर भी बहुत ही लालची होता है और अब जेमी की बात सुनने के लिए वो रेडी हो जाता है जेमी भी as a intern डॉक्टर की पीची पीची भागता है अब डॉक्टर जिस patient को देखने के लिए जाते है उसका नाम होता है Maggie Maggie को Parkinson's होता है Parkinson's याने की nerves का एक disease होता है जिसमें nerves काम ने करते हैं और उसके बाद movement भी करना बहुत ही मुश्किल हो सकता है Maggie young है और young लोगों में नहीं होता पर फिर भी उसको a disease है जेमी जब Maggie को देखता है तो instantly उसे वो पसन आ जाती है Maggie को और एक problem होती है उसे लगता है को उसके breast पर कुछ problem है तो डॉक्टर को दिखाती है डॉक्टर कहते हैं कि यह spider bite है जेमी यह सब देखकर मजे ले रहा होता है जब एक cancellation खतम हो जाता है और जेमी बाहर आता है तो Maggie उसके पास आती है और उसे bag मारती है Maggie कहती है कि तुम sales representative हो तुम क्यों वहाँ थे उसे वो sorry कहने के लिए कहती है Maggie उसकी विमारी के विज़े से बहुत सारे doctors को मिलती है और generally doctors rude होते है तो इन पर वो चीड़ गही होती है इस बार medical community से कोई तू से sorry बोले यह उसके expectation होती है और जेमी भी sorry बोल देता है जेमी फिर उसका नाम पुछता है Maggie कहती है strong eye contact, body language इससे तुम अच्छे salesman हो ही उस पर अभी भी चीड़ी होती है और वहाँ से चली जाती है जाते जाते जेमी का एक photo भी ले कर जाती है जेमी को Maggie की बारे में कुछ भी पता नहीं है hospital में काम करने वाली Cindy यह जेमी से attracted है तो जेमी उससे call करता है उससे कुछ भी बहान बना देता है और नमबर वो ले लेता है जेमी जब घर पर आता है तो उसका brother वहाँ आया हुआ होता है उसकी girlfriend ने उससे बाहर निकाल दिया है इसका brother एक pawn edit बन चुका है तो इसी वज़े से उसकी girlfriend ने उससे बाहर निकाल दिया इसी emotional support की ज़रूरत है तो जेमी के पास है अब रहने वाला है मैगी बुछती है कि तुम्हें ये number कैसे मिला पर वो figure out कर लेती है कि receptionist से उसे ये number मिल गया होगा जेमी उसे बोलता है कि please मेरे साथ एक coffee पर जलो मैगी इसके लिए मना कर रही होती है पर जेमी बहुत ही insisting होता है मैगी को पता है कि जब तक वो हा नहीं बोलेगी तब तक ये पूछता है रहेगा इसी वज़े से अब वो मान जाती है इसके बाद हमें इन दोनों की directly date दिखाए गई है मैगी जिस cafe में काम करती है यही पर वो जेमी को बुलाती है ये दोनों बैठते है और जेमी कहता है कि तुमेरे eyes बहुत ही beautiful है मैगी तुरंट पहचंड जाती है कि ये trick है मैगी उससे पुछती है कि क्या हर लड़की पर ये चल जाता है जेमी कहते है कि सच मुछ में सच मुछ में वो बहुत ही beautiful है मैगी इस conversation से पोर हो जाती है वो कहती है कि हम इधर उधर की बाते करेंगे एक दूसरे को like कर रहे है यह सब return करेंगे और उसके बाद एक दूसरे के साथ intimate हो जाएंगे तो क्योंना हम time बजाते है डारेकली मेरे apartment पर चलते है जैमी यह believe नहीं करता कि हो कहा रहा है मैगी serious होती है तो directly apartment पर जाते है और एक दूसरे के साथ intimate हो जाते है मैगी को भी कोई भी relationship रगना अच्छा नहीं लगता तो इन दोनों के लिए यह best option होता है इस तरीके से पारबार हो मिलने लग जाते है एक बार ऐसे ही जैमी के घर पर मैगी आ जाती है और सब गबरे निकाल देती है पर उससे पता ही नहीं होता कि जैमी का brother यहा है यह बहुत ही awkward और funny scene हम यहाँ देखते है जब मैगी और जैमी एक दूसरे के साथ intimate हो जाते है तो अपने childhood के बारे में जैमी बात करने लग जाता है जैमी की बातों से हमें पता जलता है कि वो बहुत ही intelligent था उसे biology बहुत ही पसंद थी पर जैमी कहता है उसके father को जैमी को बहुत ही successful देखना था पर जैमी होने नहीं दे सकता है मैगी इस story पर भी बिलिऊ नहीं करती वो कहती है क्या लडकियों को यह story पसन आती है क्या तुम इसी तरीके से लडकियों के sympathy लेते हो इसके बाद jamie serious हो जाता है मैगी से बोचता है तुम्हारा boyfriend क्यों नहीं है मैगी भी serious हो जाती है वो कहती है जैसा चल रहा है वैसे तुम चलने दो मुझे कोई भी relationship नहीं चाहिए इसके बाद नेक सिन में हम देखते है कि जेमी के पास ट्रे जाता है यह वही salesman है जो उसके competition है यह जोर से इसके pet में गुसा मारता है हमें पता है कि जेमी उसके competition के सब medicine में डाल देता था यह बाद ट्रे को पता चली है और ट्रे उसे बहुत मारता है ट्रे को मेगी और जेमी के बारे में पता है तो उसे वो सला देखर जाता है कि मेगी से तुम दूर भागो वो सही लड़की नहीं है जो medicine जेमी डस बिन में फेकता था वो anti-depressant थी यह medicine एक भिकारी लेने लग गया था और इसके बाद अब वो job interview पर जाने वाला है इसके बाद हमें दिखता है कि जेमी मेगी के लिए food लेकर आता है मेगी surprise होती है यह तुनों खाना एक राखाते है और जेमी उसे बात कर रहा होता है मैं के उसे पुछती है कि तुम यह सब क्यों कर रहे हो मैंने तुमें बताया है कि हमें कोई भी relationship नहीं चाहिए मैंने एक बार relationship में रहने का try किया था और वो success नहीं हो पाया मैं को लगता है कि उसकी condition की वज़े से बहुत सारी चीज़े आप करने ही पाएगी इसी वज़े से कोई भी उसके साथ सही से रहने ही पाएगा और वो किसी को भी deserve नहीं करती उसकी last relationship यानि की try के साथ जब वो थी तो यही एक problem आया था उनमें बहुत बड़ी fight हो चुकी थी उसी वज़े से break up भी हो गया यह सब चीज़े वो जेमी को बताती है इसके बाद यह दोनों intimate होने की कोशिश करते है पर जेमी आज कोच कर नहीं पाता वो actual में मैगी को like करने लग गया है और उनकी जो relationship है सिर्फ physical है उसे अब नहीं चाहिए मैगी भी उसे समझ लेती है और मैगी कहती ही कि हम अब बात कर सकते है यह फिर सुबे से लेकर शाम तक बहुत सारी बाते करते है बातों बातों में मैगी कहती है कि तुम्हारी company वाइगरा इंटर्यूस कराने वाली है यह आदमियों का performance increase करने का एक ड्रग है यह बहुत सारी बाते करते है और फिर से intimate हो जाते है जेमी जब जहा रहा होता है तो मैगी फिर से उसे कहती है कि मुझे कोई भी relationship नहीं चाहिए हमने जो बाते की है यह last बार हम करेंगे अब next year में हम देखते है कि जेमी जब अपने boss के पास होता है तो अपने boss को कहता है कि जो new drug हमारी company launch करने वाली है वो मुझे चाहिए जेमी बोलता है कि वो drug sale करने के लिए मैं ही best हो मुझे ज़्यादा fast कोई भी sell नहीं कर पाएगा उसका boss भी ये देने के लिए उसे मान जाता है इसके बाद जेमी और उसका boss बार में आते है इस बार में doctor और tray भी होता है जेमी doctor के पास आचाता है वो से बात करने लग जाता है डोक्तर को पता चलता है कि जेमी और मैगी में relationship है डोक्तर को मैगी के लिए बहुत बुरा लगता है जेमी कहता है कि इसमें बुरा लगने जैसा क्या है वो अच्छे से medicine अगर या कि तो उसका जी सकती है यहाँ पर tray क केता है कि तुम्हें इसा लगता है पर यह सब पॉसिबल नहीं है जेमी और ट्रे इन दोरों में फाइट अभी होने वाली है पर ट्रे वहां से निकल जाता है यहाँ पर चो डॉक्टर है एक ठरकी डॉक्टर होता है डॉक्टर को गल्फेंट दिलवाने के लिए जेमी ने आवाज मुझे बहुत ही पसंद है मैगी को यह नहीं चाहिए तो फोन रख देती है जेमी का ब्रदर यह सब सुन रहाता है वो कहता है कि तुम्हें मना कर रही है इसी वज़े से तुम उसके साथ रिलेशन्शिप चाहते हो जेमी नेक्स दिन मैगी के पास जाता है वो मैगी का वेट करता है सुबह हो जाती है तब मैगी आती है मैगी रियलाइज करती है कि रात बर यही था मैगी कहती है कि हम अगर रिलेशन्शिप में जाएंगे तो हम अपने फ्रेंड्स को एक दूसरे से नहीं मिलवाएंगे हम हमारे रिलेशन्शिप को सिक्रेट क्योंकि इसके बाद लोग हट हो जाते हैं अगर तुमने कुछ गलत किया तो मैं कभी भी तुम्हारा मूह नहीं देखूंगी जैमी इन सब के लिए मान जाता है और एक दूसरे के साथ रहने लग जाते हैं अब जैमी को न्यू मेडिसीन का अकाउंट भी मिल चुका है तो बह मैं को पताता है कि सिर्फ 12,000 थी तो फोन रख देने के बाद मैगी उससे पूछती है तुमने ऐसा क्यों कहा जैमी कहता है कि मेरी मदर के सामने मुझे सिर्फ अच्छा साउंड करना था इसलिए मैं कर रहा था मैगी पूछती है कि और क्या तुमने जूट बोला है मैगी ज कॉंफिडन्ट हो तुम अपने गोल के लिए बहुत सारे काम करते हो तुम स्मार्ट हो तुम इंटेलिजन्ट हो पर फिभी तुम्हें लगता है कि तुम यह सब डिजर्व नहीं करते है तुम कितने अच्छे हो कि तुम्हें खुद को नहीं पता है वो जैमी को कॉंफिडन पर वे कर नहीं पाता, उसे सास लेने में तकलिव आ जाती है, मैगी भी उसके लिए डर जाती है, यह इसी पेन में उसे बोल देता है, कि उसे बहुत प्यार करता है, मैगी भी उसे हक करती है, अब हम देखते हैं कि थोड़े दिन गुजर चुके है, मैगी का डिसी और भी क्या तुह तुम्हें नॉर्मन गल्फेर न्हीं चाहिए तो तुम्हारे साथ चाहिए कुछ चीजें कर सके मैगी को लगता है कि उसी वज़े से जयेमि उसके सा한테 रह रहा है जयेमि भी इस पर जेमी इसके लिए पूरे effort अप डालने वाला है जेमी की एक जगा पर conference होने वाली होती है यहाँ भी वो magic को लेकर जाता है इसे conference में magic को कुछ लोग मिलते है जिनको भी उसकी तरह ही बीमारी होती है इनका एक special club होता है चाहां वो जाकर एक दूसरे से बात करते है मैगी जब वहाँ जाती है तो सब लोग उसकी बीमारी के वारे में खुल कर बात कर रहे होते है ये भी उसकी तरह ही है और बहुत सारी चीज़े अपनी लाइफ के साथ कर रहे है ये देखकर उसे मोटिवेशन मिलती है उसे जो लगता था कि वो अकेली ही है अब वो उसे नहीं लग रहा वो भी अच्छे से लाइफ जी सकती है इसके लिए वो होफफूल है जेमी को भी टेक्स मैसेज करकर वो यहाँ बुला लेती है जब मिटिंग खत्म हो जाती है तो जेमी एक आदमी से बात करता है इस आदमी की वाइफ भी इसी डीसिस से जुंज रही है जेमी इस आदमी को उसकी वाइफ के बारें बोचता है बोचता है कि तुम दोनों की रिलेशनशिप कैसी है यह आदमी बोलता है कि क्या तुम्हारे wife को भी है जेमी कहता है कि मेरी girlfriend को है यह आदमी जेमी को सला देता है कि इस relationship को तुम end कर दो यह बिमारी बहुत ही घटिया है तुम किसी भी लड़की से प्यार करते हो तो उसके कुछ qualities के लिए करते हो पर यह सब quality उस लड़की से यह चीन लेती है यह आदमी कहता है कि मैं मेरी wife से प्यार करता हो पर फिर से दुबारा में यह सब नहीं करना चाहूंगा जेमी यह सब सुनकर डर जाता है अब यह ठान लेता है कि कुछ भी करेगा पर Maggie को क्यूर करके रहेगा Maggie के लिए वो research करता है अलग-अलग hospitals देखता है बहुत सारी test Maggie और वो जाकर करवा कराते है जेमी अपने job में बहुत ही आगे चला गया था पर वो अपने job में भी अब जरा बीचे आ रहा है Maggie भी अलग-अलग hospital में जाने से अब चीर जाती है वो अब जेमी से बात करती है वो कहती है कि यह सब तुम क्यों कर रहे हो मेरी बिमारी के साथ भी में रह सकती हो इतना बड़ा यह issue नहीं है वो फिर realize करती है जेमी से बुछती है क्या तुमें लगता है कि अगर मेरी बिमारी ठीक होगी तब ही तुम उससे प्यार कर सकते हो जेमी कुछ भी बोलता नहीं यह समझ जाती है कि यही reason था जेमी से अब वो break up कर लेती है जेमी फिर से अपने career में track में आ जाता है सब targets वगिरा वो जल्दी जल्दी complete करता है तो उसे promotion भी मिल जाता है अब वो नई जगा promotion के लिए जाने वाला है इसके बाद जेमी अपने boss के साथ एक restaurant में celebrate करने के लिए आता है यहाँ पर उसे फिर से Maggie मिलती है Maggie एक दूसरे आदमी के साथ होती है जेमी उसे बात करना जाता है पर Maggie वहाँ से निकल जाती है फिर जेमी अपने जब boss से बात करता है तो सिर्फ जेमी को promotion मिला होता है उसके boss को promotion नहीं मिलता जेमी को यह system बहुत ही गलत लगता है अब जेमी प्रमोशन के लिए नई city में जाने वाला है तो सब packing विगरा कर रहा होता है हमने देखा है कि जेमी और Maggie एक दूसरे को tape करते थे तो यह tapes उसे मिल जाती है एक वीडियो चलाता है जिसमें Maggie बहुत ही खुश होती है जेमी जब पूछता है तो यह कहती है कि यह जो moment है यह मेरे लिए बहुत ही beautiful है एसा एक moment हो या हजार पर अभी जो चल रहा है यही मेरे लिए बहुत ही important है जेमी अब realize करता है कुछ भी चीसे matter नहीं करती Maggie के साथ जो भी पल वो गुजार सके वो उसे गुजारने है यह moment उसका important है वो future की नहीं सोच सकता जेमी जल्दी से Maggie के पास जाता है Maggie एक बस में आगे चली जाती है तो बस का पीछा करता है और बस को रोक लेता है Maggie पुछती है क्या है सब करकर तुम मुझे impress करना चाते हो जेमी केता है कि प्लीज मेरी बात सुन लो जेमी केता है कि मैं घटी आदमी हूँ मैंने मेरी पूरी लाइफ में किसी भी केर नहीं की है जब तुम मेरी लाइफ में आई तो तुमने मुझे सब कुछ चीज़े सिखाई है मैं जो समझता था वो मैं गलत समझता था तुमने मुझे सही आदमी बनाया है सब लग मुझे जैसे देखते थे वैसे तुमने मुझे कभी भी नहीं देखा तुमने मुझे अपने आप पर बिलीव करना सिखाया है जैमी कहता है यह मुझे तुम्हारी जरूरत है और तुम्हें भी मेरी है यह सब सुनकर मैगी भी रोने लग जाती है मैगी कहती है कि मुझे तुम्हारी ज़ादा ज़रूरत पड़े की ये फैर नहीं है जेमी कहता है मुझे इससे कुछ भी भरक नहीं पड़ता हम जो भी करेंगे वो एक साथ करेंगे किसी alternate यूनियोर्स में हम perfect couple हो सकते है पर हम इस moment में जो है यही मुझे चाहिए मुझे इसमें कोई भी changes नहीं चाहिए हम दोनों की ही जोडी best है इसके बाद ये एक दूसरे को accept कर लेते है मुवी के last में जेमी हमसे कहता है कि लाइफ में हम जो चीज़े एकसपेट करते है वो कभी कभी हमें नहीं मिलती पर जो हम expect भी नहीं कर सकते है उसे जादा हमें मिल जाता है अब जेमी उसे जो promotion मिलने वाला था वो नहीं लेगा उसे हमेशा से doctor बनना था तो इसलिए अब वो degree लेने वाला है जेमी हमसे कहता है कि अपनी life में आप 1000 लोगों से मिलते है पर कोई भी आपकी life में changes नहीं ला सकता और उसके बाद किसी एग से आप मिलते है और वो आपकी पूरी life change कर देता है जेमी के अंदर बहुत सरी insecurities थी वो अपने आपको घटिया समझता था इसे वचे से सब गलत जीज़े को करता था पर मैगी से जब वो मिला तो मैगी ने वो सचूस में अच्छा आदमी है यह उसे realize कर गदिया इसके बाद इसकी life सही हो गए और मैगी के साथ उसे जो problem से उसे भी उसने solve कर दिया और इसके बाद एक दूसरे को इनने accept कर लिया और happy ending इस movie की हो जाती है अगर आपको इस वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज इस वीडियो को लाइक कर दिजेगा यह बहुत सारी इस तरह की movies लेकर आता रहता हो तो प्लीज चानल को subscribe कर दिजे और bell notification icon दबना में मत भूलिया तो हम फिर से मिलेंगे और एक नहीं movie के साथ तब ते के लिए thank you और आप अपने आपका ख्याल रखे है